राम राम जी मैं आप सबका ब्रदर फिटनेस आज मैं आपको पुछ अपस की गलतियां और उसको सही तरीके से लगाने का बेस्ट तरीक का बता रहूँ और सिंपल तरीक का बता हूँ अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्ली सपोर्ट करो और वीडियो लास तक देखे तब हैर कर दोना दया कि दूसरे साइड अंगल से और ज्जादा अगे ले जाएंग और फिर लिगाते ऐसे के और एक लिए से यह अगरते और यह हटर समने का कुछ लोग ऐसे दूर रख लेंगे और elbows को अपनी को ऐसे ले जाएंगे तक यह देखें ऐसे जो हमारे कुछ लोग कुछ लोग रेंज ओफ मोशन पूरा नहीं लेते कुछ लोग ऐसे लगाएंगे उपर उपर कुछ लोग ऐसे लगाएंगे नीचे नीचे तो यह दोनों भी गलत है मैं दिखाता हूँ आपको कैसे लगा सकते है यह देखें फुल गित्र बैस्ट चरीकल यह देखिए ऐसे ठीक है और साथ में एक और गलती दिखाता है आपको कुछ लोग हातों को सही प्लेस कर लेंगे बट उनकी जो बोडी का पोजिशन है ना वो गलत रहेगी यह देखिए कुछ लोग ऐसे कर लेंगे बैक को और ऐसे ऐसे लगाएंगे वो भी गलत है इसमें आप सब इंजड ज्यादा होंगे और बैनिफिट कम मिलेंगे पिरेखिए मैं आज आपको बतातों बढ़िया और सिंपल तरीका जिसे आप जल्दी से जल्दी सीख पाएंगे पिरेखिए सिंपल आपको फ्लोर पे लेटना है ठीक है और जो चेश्ट है न उससे यह अंग उठे की जितनी दूरी पे आपको अपने हाथ प्लेज कर लेना है यह देखिए ठीक है सिंपल और आपको घर्की को पुष करना है नीचे की दरब यह देखिए पूरा लोवर बैक देखिए ग्लूट्स देखिए बोड़ी पूरी सीधी रहनी चाहिए और यह नीचे जाएंगे और यह पूरा उपपा है ठीक है पुष आप मसल पकड़के लगाने तब ही आपको रिजल सोल्डर से थोड़ा सा भार रखेंगे और जो नीचे जाएंगे तो यह चेस्ट के साइड में आएंगे यह देखिए यह था बेस्ट तरीका सिम्पल तरीका आप भी सीख सकते हैं ऐसे लगाने यह देखिए दुबारा मैं सामने से दिखाता हूँ सिम्पल ऐसे लेटना है चेस्ट से थोड़ा सा भार हात रखने है यह देखिए और जो आपकी एल्बोज है ना वो बैक के साथ साथ जाएंगी ना की ऐसे ठीक है यह देखिए अपने टोस पे आ जाएंगे यह देखिए सिम्पल लीचे जाना है एंड आप यह देखिए आओ यह दा सिम्पल और बैस तरीका अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज सपोर्ट करो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले